नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DECODE EXAM में। UPSSSC lower subordinate 2016, जिसको लोअर सेकंड के नाम से भी जाना जाता है पॉपुलरली, जिसका 28 जुलाई को पेपर हुआ था, उसका पार्ट वन में हमने जनरल साइंस और हिंदी के सारे क्वेश्चंस का सॉल्व दे दिया था कल। अगर आपने नहीं देखा हो तो उसको ज़रूर देख लीजिए। आज इस वीडियो में हम लोग सामान्य ज्ञान के प्रश्नों को हल करेंगे और सामान्य ज्ञान के प्रश्नों का स्तर जो है बहुत ज़्यादा टफ नहीं कहा जा सकता, एक मॉडरेट पेपर था जो है, और कुछ लोगों के लिए इजी भी था जो लोग जो है रेगुलर स्टडीज़ करते हैं। बहुत ही सामान्य से क्वेश्चन थे, कुछ क्वेश्चंस जो है थोड़े से जो है डिफरेंट थे। तो चलिए देखते हैं पूरा, और मैंने पूरी कोशिश की है कि पूरी शुद्धता के साथ इसको हल करके आपके सामने प्रस्तुत किया जाए। अगर एक दो क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो उसको हम आगे देखेंगे। तो शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, प्रत्येक दो वर्ष बाद राज्यसभा के कितने सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं? तो राज्यसभा जानते हैं आप एक स्थायी सदन है और उसके एक तिहाई सदस्य जो है हर दो साल बाद जो है अपने आप जो है सेवानिवृत्त हो जाते हैं। कौन सी एक राष्ट्रीय पार्टी इनमें से नहीं है? तो भारत में वर्तमान में कुल सात राष्ट्रीय पार्टियां हैं और इसमें से डीएमके यानी द्रविड़ मुनेत्र कड़गम ये एक जो है राष्ट्रीय पार्टी नहीं है। बाकी सभी विकल्पों में जो दिए हुए हैं ये सभी जो है राष्ट्रवादी पार्टियां हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, रामनाथ कोविंद को 2017 में भारत के किस क्रम के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो भारत के वे चौदहवें राष्ट्रपति हैं क्रम में। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा कथन सही है ये हमको बताना है। तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, यही कथन सही है, बाकी सभी कथन जो है गलत हैं। जिन्होंने भी DECODE EXAM या pathfinder से जो हमारी टेस्ट सीरीज कराई जाती है लोअर की, वो ली है, तो लगभग लगभग जो है 40 क्वेश्चन उसमें आपको मिल जाएंगे आराम से। सारे जो है ये क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन के माध्यम से कहीं ना कहीं ये कंटेंट में दिए हुए हैं। 2019-20 का केंद्रीय बजट जो अभी मैंने बहुत जल्दी आपको जो है पढ़ाया था, उसमें बताया था कि जो है मनरेगा के लिए 60,000 करोड़ रुपए का आवंटन किया है, लेकिन ये इस बार की सबसे बड़ा आवंटन नहीं था योजनाओं के लिए। सबसे बड़ा आवंटन कितना है? 75,000 करोड़ का आवंटन है। किसके लिए? पीएम किसान योजना, प्रधानमंत्री किसान योजना के लिए जो आवंटन किया गया है वो 75,000 करोड़ रुपए है। अगर आपसे ये पूछा जाता कि किस योजना के लिए सर्वाधिक बजट जो है 19-20 में दिया गया है तो आपको पीएम किसान बताना होगा। भारत द्वारा भारतीय संसद द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम यानी हिंदू मैरिज एक्ट कब लागू किया गया था? 1955 में लागू किया गया था। महात्मा गांधी ने किसकी स्थापना की सिफारिश की जहाँ पर लोग सरल जीवन एवं उच्च सोच के साथ आदर्श का अनुसरण कर सके? तो महात्मा गांधी ने जो है विकेंद्रीकरण की जो है प्रशासनिक जो है संकल्पना रखी थी और उन्होंने आदर्श गाँवों की स्थापना का जो है विचार दिया था। एक अप्रैल 2019 को इंटेलिजेंस सैटेलाइट के कौन सा इसरो द्वारा प्रक्षेपित किया गया था? इमीसैट। इमीसैट जो है एक इंटेलिजेंस सैटेलाइट है इसरो का। अगला प्रश्न, वर्ष 2018 में निम्नलिखित में से कौन सी टीम आईपीएल की विजेता थी? तो आईपीएल जो है 2019 का आईपीएल भी संपन्न हो चुका है। 2019 में विजेता कौन है? मुंबई इंडियंस। लेकिन यहाँ पर बहुत पुराना पूछ लिया है तो 2018 की विजेता टीम्स कौन सी है? सीएसके या चेन्नई सुपर किंग्स। अगला प्रश्न, लो अर्थ ऑर्बिट में लाइव सैटेलाइट को सफलतापूर्वक नष्ट करने वाला भारत दुनिया की कौन सी महाशक्ति या शक्ति बन गया? तो भारत जो है चौथी शक्ति बन गया। भारत के पहले किसने किसने किया है? यूएसए ने, चाइना ने और रसिया ने। इन्होंने जो है ये क्षमता हासिल कर ली थी और भारत ने मिशन शक्ति के माध्यम से जो है, जिसको मिशन शक्ति दिया था, उसके द्वारा जो है इस ऑपरेशन को अंजाम दिया था। सऊदी अरब के राजकुमार का नाम बताएँ जिन्होंने फरवरी 2019 में भारत का दौरा किया था, तो इनका नाम क्या है? मोहम्मद बिन सलमान। अगला प्रश्न, किस देश ने गुट निरपेक्ष आंदोलन यानी नैम की अट्ठारहवीं मध्यावधिक बैठक की मेजबानी की थी? तो ये बैठक बाकू में हुई थी जो कि अजरबैजान में है। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य चाय का सर्वाधिक प्रमुख उत्पादक है, जहां कुल उत्पादन भारत के उत्पादन का लगभग तीन चौथाई भाग होता है? तो यहाँ पर राज्य पूछा है लेकिन दो राज्यों को एक साथ दिया हुआ है, तो उसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? असम और पश्चिम बंगाल मिलकर जो है लगभग तीन चौथाई उत्पादन करते हैं पूरे देश के चाय का। अगला प्रश्न कॉफ़ी से है कि भारत में कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन भारत में कर्नाटका में होता है। किस मौसम के दौरान रबी की खेती की जाती है? तो रबी की खेती जो है सर्दी के मौसम या जाड़ों में की जाती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस वर्ष को संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? तो 2019 को ही इंडिजीनियस लैंग्वेज का जो है इंटरनेशनल ईयर जो है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा घोषित किया गया है। पृथ्वी जो सूर्य की प्रतिमा करती है वो किस पथ में जो है या किस ऑर्बिट में करती है? तो ये ऑर्बिट कैसा होता है? इलिप्टिकल होता है, ये अंडाकार होता है। इसका डी ऑप्शन सही है। एक संसाधन के रूप में मिट्टी के कटाव और ह्रास को मिट्टी के संबंध में प्रमुख खतरा माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मिट्टी के संरक्षण का सर्वोत्तम उपाय नहीं है? तो संरक्षण करना है तो घास पात से ढक भी जा सकते हैं, शेल्टर बेल्ट बनाई जा सकती है, कंटूर कल्टीवेशन जो सबसे अच्छा होता है, लेकिन बारिश के पानी में जो है मिट्टी का बह जाना जो है ये इसके संरक्षण नहीं जबकि इसका जो है उल्टा असर करता है।
संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए ने किस वर्ष द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश किया था? तो यूएसए ने द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 1941 में किया था। 7 दिसंबर 1941 को उसने घोषणा की थी कि वो द्वितीय विश्व युद्ध में जो है शामिल हो रहा है। अगला प्रश्न, वास्को डिगामा एक पुर्तगाली अन्वेषक ने भारत में समुद्री मार्ग की खोज कब की थी? तो उसने जो है चौदह सौ अट्ठानवे में, 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे में वो कालीकट में आया था, जहां पर उसने राजा जमोरिन से मुलाकात की थी। तो इसका सही उत्तर क्या है? चौदह सौ अट्ठानवे। स्पेशल ओलंपिक गेम्स जो होते हैं, इसका आयोजन 2019 में कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन जो है आबू धाबी में किया गया। कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था? कंप्यूटर माउस का आविष्कार डगलस एंगलबर्ट ने किया था। कंप्यूटर कीबोर्ड में पेस्ट कमांड के लिए क्या हम दबाते हैं? कंट्रोल वी के द्वारा जो है हम किसी भी चीज़ को पेस्ट कर सकते हैं। विंडो में लॉग ऑन करने के बाद, यानी जब विंडो स्टार्ट होता है तो सबसे पहला जो स्क्रीन एरिया दिखता है वो क्या कहलाता है, उसको हम लोग डेस्कटॉप के नाम से जानते हैं। तो ये सभी बहुत ही इजी क्वेश्चन थे जो है एक एवरेज स्टूडेंट भी इसको बता सकता है। भव्य जैन स्तूप के अवशेष को कंकाली टीला के पास खोदकर निकाला गया है। ये कंकाली टीला कहाँ पर है? तो ये भी बहुत फेमस था, यहाँ पर खुदाई चल रही थी, मथुरा में कंकाली टीला है। उत्तर प्रदेश में किस स्थल को रामसर स्थल के रूप में नामित किया गया है? तो रामसर स्थल जो है, रामसर जो वेटलैंड्स का याद भूमि का एक सम्मेलन है विश्व स्तरीय, उसमें उत्तर प्रदेश में ऊपरी गंगा नदी को रामसर स्थल के लिए नामित किया गया है। और कहीं पर प्रश्न ये होता कि उत्तर प्रदेश में वेटलैंड किसको अधिसूचित किया गया है, तो पहला वेटलैंड अभी उत्तर प्रदेश में जो कि रामसर साइट नहीं है वो कौन सा है? रामगढ़ ताल, जो मैं आपको यूपी करंट अफेयर्स में पढ़ा भी चुका हूँ। रामगढ़ ताल जो गोरखपुर में है, इसको उत्तर प्रदेश का पहला वेटलैंड अधिसूचित किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। बेराइट्स तथा इडालुसाइट ये उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो ये सोनभद्र और मिर्जापुर दोनों में पाए जाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन में केवल सोनभद्र है, इसलिए सोनभद्र यहाँ पर सही होगा। निम्नलिखित में से बाघों से संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में कौन सा स्थल है? अमनगढ़। अमनगढ़ कहाँ पर है? ये बिजनौर में आता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था? तो बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश जो है वाराणसी के निकट सारनाथ में दिया था। निम्नलिखित में से किन मुगल सम्राट द्वारा आगरा के किले का निर्माण कराया गया था? तो आगरा का जो किला बनवाया गया था वो अकबर द्वारा बनवाया गया था पंद्रह सौ पैंसठ में। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संबंध में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे बड़ा है? सबसे बड़ा जिला इलाहाबाद या प्रयागराज है, जो कि अभी मैंने सेंसस का, यूपी का पूरा सेंसस का वीडियो बताया था, उसमें सारे फैक्ट और सारे एंगल से आपको क्वेश्चन सॉल्व कराए थे। प्राचीन पुरुषों द्वारा चौक से बनाए गए चित्र अथवा गहरे लाल रंग के चित्र उत्तर प्रदेश के ज़िले के किसमें अत्यधिक मात्रा में पाए गए हैं? तो ये जो है चित्र जो है उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में जो विंध्यन रेंज की चट्टाने हैं, उसमें कई सारी कंदराएँ हैं, वहाँ पर जो है ये चित्र बनाए हुए पाए गए हैं। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में कौन नेता था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में नेता थे नाना साहेब। अगला प्रश्न, फेमस पुस्तक है poverty and un British rule in India, ये किसने लिखी है? ये लिखी है दादा भाई नौरोजी ने। अठारह सौ इक्यासी में केसरी अखबार की स्थापना किसने की थी? तो केसरी के नाम से उनको जाना जाता है बाल गंगाधर तिलक को। वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय समिति अभिनव भारत का आयोजन किया था? तो ये सावरकर बंधु थे, इसमें से बी डी सावरकर जो है सही होगा, जिन्होंने अभिनव भारत की स्थापना की थी। वर्ष 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ था उस समय भारत का वायसराय कौन था? उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड कर्जन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा द फिलॉसफी ऑफ बम्ब नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया है? तो ये प्रसिद्ध लेख किसके द्वारा लिखा गया है? भगवती चरण बोहरा के द्वारा। निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया था? तो पाकिस्तान की मांग को अमान्य किया था कैबिनेट मिशन प्लान ने। कैबिनेट मिशन प्लान ने कहा था कि जो है भारत में जो है एक संविधान सभा का गठन किया जाए, उसमें सभी जो है प्रांतों को और सबका प्रतिनिधित्व दिया जाए। तो 1946 में, मार्च 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान आया था, जिसने पाकिस्तान की मांग को खारिज कर दिया था। उसके विरोध में फिर जो है प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया था मुस्लिम लीग ने। अगला प्रश्न, किसने घोषणा की थी कि 30 जून 1948 तक ब्रिटिश द्वारा भारत को स्वतंत्रता प्रदान की जाएगी? तो ये घोषणा जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली के द्वारा की गई थी। 10 डिग्री चैनल किसको किसको अलग करता है? 10 डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को पृथक करता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्वतीय दर्रा है जो उत्तराखंड में नहीं स्थित है? तो लिपुलेख, नीति और मुलिंगला ये सब उत्तराखंड के दर्रे हैं। सिपकीला दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में स्थित है, जो तिब्बत से जुड़ता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय प्रायद्वीप में पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है? तो पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी तापी है और पहले नंबर पे कौन है? नर्मदा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तापी। चेंचू कबीले के लोग जो अधिकतम शिकार तथा जंगली उत्पादों की बिक्री पर निर्भर रहते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये चेंचू कबीले के लोग जो है आंध्र प्रदेश में निवास करते हैं और अंग्रेज़ों के समय जो है एक चेंचू विद्रोह भी हुआ था। अगला प्रश्न, मरयूर गुड़, जिसको अभी हाल ही में जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग यानी जीआई टैग दिया गया था, तो ये कहाँ पर है? ये मरयूर गुड़ जो है ये इडुक्की का प्रोडक्ट है, जो कि इडुक्की कहाँ पर है? केरला में है। भारत में प्रथम महिला पुलिस स्टेशन जिसका उद्घाटन किया गया था, उसमें 45वीं वर्षगांठ मनाई गई है। तो ये पहला जो महिला पुलिस स्टेशन या महिला थाना था, ये केरल में केरल में, केरल के कोझिकोड में स्थापित किया गया था। कब? 1973 में। इस तरह से इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, दिसंबर 2018 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार किस राज्य में तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है? तो मध्य प्रदेश जो है तांबे का सबसे बड़ा भंडारक भी है, उत्पादक भी। उसके बाद जो है मध्य प्रदेश के बाद राजस्थान और झारखंड तीसरे नंबर पर आते हैं और उत्पादन में भी यही क्रम है और भंडारण में भी, यानी उत्पादन और भंडारण दोनों में मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड यही क्रम जो है फॉलो होगा। निम्नलिखित में से कौन सी भूमि किसी देश के स्वामित्व में नहीं है? तो अंटार्कटिका जो है ये किसी भी देश के स्वामित्व में नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प हिंद महासागर में दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है? हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा होता है? मेडागास्कर होता है। और दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा हो जाएगा? श्रीलंका। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब पारित किया गया था? संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत आत्मार्पित किया गया था। इसी दिन जो है हम कॉन्स्टिट्यूशन डे या संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये पचास क्वेश्चन थे जो आए थे। तो आप देख सकते हैं कि जो है इसका क्या एवरेज था, जो है ये एक एवरेज प्रश्न पत्र है, इसको इजी भी कह सकते हैं हम। और थोड़ा सा भी जो लोग जागरूक होकर पढ़ते हैं उनके लिए जो है ये प्रश्न पत्र जो है काफ़ी आसान था। करंट अफेयर्स से भी अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए थे। अब मैं एक वीडियो में इस पूरे जो पेपर हुआ है 2016 वाला, इसका जो है एक समीक्षा बनाऊंगा, जिससे आप जो है ये समझ सकें कि जो आपका आने वाला पेपर है लोअर सबॉर्डिनेट 2019 का, उसको आप किस तरह से क्रैक कर सकें। क्योंकि आपने एक पैटर्न देखा कि क्या-क्या चीज़ें जो है प्रमुखता से इसमें पूछी गई हैं। जैसे उत्पादन का डाटा पूछा गया है, दो दो तीन तीन क्वेश्चन उत्पादन से आ गए, चाय के उत्पादन, कॉफ़ी का उत्पादन हो गया, और साथ ही में जो है तांबे के जो है भंडार के बारे में पूछा गया। उत्तर प्रदेश से ठीक ठाक क्वेश्चन आ गए। तो इसीलिए मैं यूपी जीके पे फोकस करके चल रहा हूँ। मैंने यूपी जीके और यूपी का करंट अफेयर्स में स्टार्ट करने जा रहा हूँ साथ ही में, और पूरे एक साल का जो है करंट अफेयर्स का रिवीजन। तो जल्दी हम एक वीडियो में बात करेंगे कि किस तरह से lower PCS 2019 के लिए जो है आप इस पेपर के अनुसार अपनी रणनीति को बनाएं। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।